दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कैमरे में कैद हुए कुछ सबसे अनबिलिविवल मुमेट्स दिखाऊंगा तो चलिए आपकी कीमती जमय का ध्यान रखते हुए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को इस वीडियो में आगे जा रहा है बाइक राइडर को जरा ध्यान से देखिए आपने बहुत से कमाल के फाइर वर्क्स देखे होंगे लेकिन 4 जुलाई 2012 को सैंडीगो में एक फाइर वर्क डिस्प्ले प्रोग्राम हुआ था जिसमें 7000 फाइर वर्क का डिस्प्ले डिरेशन 17 मिनट रखा गया था लेकिन किसी टेकनिकल गिलिच की वज़ा से ये सारा फाइर वर्क डिस्प्ले एक ही साथ में 30 सिकंड के अंदर हो गया था जिसकी वज़ा से ऐसा नजरा देखने को मिला था अब इस वीडियो को देखिए इसमें डैवर इस फिश के साथ डांस कर रहा है इस वीडियो में या आदमी कई 100 फीट की उचाई पर बल्ब एक्सचेंज करने के लिए आया है और नीचे का नजरा देखिए ये वीडियो हॉंग कॉंग की है इस रोड पर इतने जादा लोग थे कि ये पूरा रोड इन लोगों से कवर था लेकिन जैसे इस रोड पर एक अमेरजेंसी फायर ट्रक आया तो इन लोगों ने इस तरह से इसके लिए रास्ता छोड़ दिया कि जैसे यहां पर रश होई न और ये ट्रक बिल्कुल अराम से यहां से आगे मदद करने के लिए निकल गया कैमरे में कैद हुए हॉंग कॉंग के लोगों की इस वीडियो ने सभी का दिल जीत लिया इस वीडियो में डॉग कहीं जा रहा होता है लेकिन तभी इसके सामने एक शेर आ जाता है अब ये डॉग सोचता है कि अगर ये इससे डर के भागेगा तो ये शेर इसे मार डालेगा इसलिए उल्टा शेर पर भौक कर उसे डराने की कोशिश करता है देखिए किस तरह से या अदमी अपने दोस्तों की फोटो ले रहा है इस वीडियो को देखकर आप समझ सकते हैं कि रेशिया और यूनाइटिड इस्टेट की रिलेशन्शिप कैसी है ये वीडियो इंडिया की है देखिए इस जगा पर 2017 में हैवी रेंफॉल की वज़ा से क्या हाल हुआ इस जगा पर मिसाइल अटैक हुआ था जो की कैमरे में रिकॉर्ड हो गया इस वीडियो में इस एरोपलेन पर बिजली गिरती है और ये नजारत देखने में काफ़ी खौफनाग लगता है चाइना में कुछ बिल्डिंग्स बन रही थी लेकिन किसी वज़ा से इन 15 बिल्डिंग्स को एक साथ डेमॉलिश कर दिया गया ये अदमी फिशिंग रॉट की जगा पर अपने हाथ से मचली पकड़ने की कोईश कर रहा था क्या आपने कभी किसी को पानी के अंदर हौकी खेलते देखा है दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ठैंक्स